आज यहाँ पर मैंने मसाला मठरी बनाई है, बहुत ही आसान तरीके से बनाई है। तो इसे कैसे बनाया है तो मेरी रेसिपी एंड तक ज़रूर देखना और अच्छी लगी तो ट्राई भी ज़रूर करना। तो चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पर हम इसका मसाला तैयार कर लेंगे। मसाला मठरी है तो मसाला रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने धनिया डाल दिया है, साबुत धनिया है ये। इसमें डाल देंगे एक कटोरी कसूरी मेथी। इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा। इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अजवाइन। इसमें डाल देंगे आधी कटोरी काली मिर्च। आप इसके जगह पे साबुत भी डाल सकते हैं काली मिर्च। अब यहाँ पर इसे अच्छे से कूट देंगे। तो यहाँ पर हम इसे महीन नहीं पीसेंगे, बस दरदरा सा इसका मिक्सचर बनाना है। इसमें डाल देंगे सूखी लाल मिर्च। इसके जगह पे आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दरदरा सा मिक्सचर यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो अब इसे रख देंगे साइड में। अब यहाँ पर एक बर्तन ले लेंगे, उसमें डाल देंगे एक कटोरी गेहूं का आटा। अभी उसी कटोरी से आधी कटोरी बेसन डाल देंगे। अभी उसी कटोरी से, जिस कटोरी से हमने बेसन लिया था उसी कटोरी से हम सूजी डाल देंगे, बारीक वाली सूजी है। अभी सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स होने के बाद में अभी इसमें डाल देंगे देसी घी। तीन चम्मच डालेंगे, बड़े चम्मच से तीन चम्मच। अगर आप कहेंगे कि देसी घी नहीं है तो तेल से काम चला लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलेगा। देसी घी इसमें डालना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच, जिस चम्मच से घी लिया था ना, उस चम्मच से मैंने एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। इसमें डाल देंगे नमक। अब इसमें डाल देंगे मसाला। घी से नहीं क्या, जो मठरी है ना खस्ता बनती है और ऑयल से कुरकुरी बनती है। तो यहाँ पर सभी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने अभी पानी नहीं डाला है, बस यहाँ पर इसे जो घी डाला है ना उसी से मिलाया है मैंने। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे कि इसे मिक्स करने के बाद में इसका आटा ऐसा बनना चाहिए, जैसे ये बंधा है ना वैसा बनना चाहिए। इस स्टेज तक हम इसे मिलाएंगे और इस स्टेज तक ये मतलब घी अगर इसमें कम है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं बनेगा। घी आप ज़्यादा डालिए तो बहुत अच्छे से बनेंगी मठरी। तो यहाँ पर देखिए मैंने गर्म पानी थोड़ा सा डाल दिया है इसमें। यहाँ पर आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आटे को हम मलेंगे नहीं, जैसे रोटी का भिगाते हैं ना वैसा बिल्कुल नहीं बनाना है, बस इसे मिक्स करना है और इसका ऐसा डो बना देना है। तो यहाँ पर देखिए पानी कम पड़ रहा था तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है। इस तरह से इसका ऐसा डो बनाना है। आटा बिल्कुल नहीं गूंथना है इसका, जैसे रोटी का बनाते हैं ना वैसा बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो मठरी खस्ता और कुरकुरी बिल्कुल नहीं बनेगी।
यहाँ पर देखिए डो बना दिया है। अब यहाँ पर इसे गीले कपड़े से ढककर 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है। यहाँ पर 10 से 15 मिनट होने के बाद में अब यहाँ पर आधा आटा ले लेना है और इस तरह से यहाँ पर मलना है। इस तरह से बना लेंगे आटे को। अब यहाँ पर इस तरह से आटा बना लेने के बाद में थोड़ा सा आटा लेंगे और इसके बॉल्स बना देंगे। सारे आटे के छोटे-छोटे बॉल्स बना देंगे। वो हलवाई लोग इसी तरह से बनाते हैं। मटरी का आटा गूँथना, फिर रोटी बनाना, फिर कटिंग करना, उसमें घंटों लग जाते हैं। तो आप ये वाली मठरी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही मतलब पाँच दस मिनट में ही बन जाती है और बहुत टेस्टी बनती है। इसे आप चाय के साथ में या फिर नाश्ते पर या फिर सफ़र पर लेकर जा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने बॉल बना लिए है। अब यहाँ पर मैंने बॉल को अच्छे से मलकर हाथों पे ऐसे प्रेस कर लिया है और यहाँ पर ऐसे इस एक मठरी बना दी है। अब यहाँ पर ये दूसरा वाला तरीका, तो यहाँ पर हाथों से अच्छे से प्रेस कर लेना है और फिर उंगलियों से ऐसे फैलाना है। तो यहाँ पर देखिए कैसे पतली कैसे मोटी, तो इस तरह से हमारी मठरी यहाँ पर रेडी हो चुकी है। इस तरह से सारे मठरियाँ हम बना लेंगे। बहुत ही बढ़िया है, बहुत फटाफट से बन जाती है। तो यहाँ पर इतनी सारी मठरियाँ बना ली है। चलिए इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर मैंने मठरी डाल दी है। अब यहाँ पर इसे पलटेंगे नहीं, सेट होने देंगे। और ऑयल बहुत ऐसे गर्म भी नहीं है और ठंडा भी नहीं ज़्यादा, मतलब मीडियम है तेल। तो और गैस की फ्लेम मीडियम स्लो है। तो यहाँ पर मैंने मठरी को पलटा दिया है। सेट होने के बाद में एक साइड से थोड़ी सीख चुकी है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने अलट पलट करके सारी मठरियाँ बना ली है। तो यहाँ पर मठरी हमारी रेडी हो चुकी है। एक बैच इस तरह से मठरियाँ बना लेना है। बहुत ही फटाफट से बन जाती है रेसिपी। अब यहाँ पर निकाल दी है। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। तो यहाँ पर हमारी मठरी यहाँ पर रेडी हो चुकी है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप नाश्ते पर, टी टाइम पर या फिर सफ़र पर ले जा सकते हैं।